नमस्कार, delhi darpan tv देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पुनीत गुप्ता और अब वक्त हो चला है दिल्ली ncr की 10 बड़ी खबरों का।
भारत में कोरोना वायरस के नए मामले अब हर रोज रिकॉर्ड तोड़ रहे हैं। देश में पिछले 24 घंटे में करीब 11,000 नए मामले सामने आ गए हैं और करीब 400 लोगों की मौत हुई है। देश में कुल कोरोना वायरस केस की संख्या 3 लाख के पास पहुंच गई है और इसी के साथ भारत अब दुनिया में कोरोना वायरस से प्रभावित चौथा देश बन गया है। देश की राजधानी दिल्ली में कोरोना का विस्फोट जारी है। पिछले 24 घंटे में दिल्ली में कोरोना के 1877 नए मामले सामने आए हैं। ये अब तक का सबसे बड़ा उछाल है। इस दौरान 65 लोगों की मौत भी हुई है। इसके साथ ही दिल्ली में कोरोना से मौत का रिकॉर्ड भी टूट गया है। दिल्ली में कोरोना से एक दिन में ये सबसे ज्यादा मौतें हुई हैं। दिल्ली हाईकोर्ट ने राजधानी दिल्ली में 30 जून तक लॉकडाउन लगाने की मांग से जुड़ी दो जनहित याचिकाओं को खारिज कर दिया है। इस बीच दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन ने दिल्ली में लॉकडाउन को आगे बढ़ाए जाने से फिलहाल इनकार कर दिया है। दिल्ली के कस्तूरबा गांधी हॉस्पिटल और बाड़ा हिंदूराव हॉस्पिटल में डॉक्टरों को सैलरी न मिलने से जुड़े मामले में हाईकोर्ट ने नगर निगम को कड़ी फटकार लगाई है। कोर्ट ने तर्क टिप्पणी करते हुए कहा है कि आप इतने व्यस्त हैं कि डॉक्टर्स को तनख्वाह देने का भी वक्त आपके पास नहीं है। हाईकोर्ट इस मामले में स्वतः संज्ञान लेकर सुनवाई कर रहा है। दिल्ली में कोरोना के मामले तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। मरीजों का आंकड़ा 34,000 को पार कर गया है और 1,000 से अधिक लोगों की मौत हो चुकी है। कोरोना के बढ़ते ग्राफ के बीच आज एलजी अनिल बैजल ने बैठक बुलाई। इस बैठक में सीएम अरविंद केजरीवाल के अलावा सभी जिलों के डीएम और डीसीपी मौजूद रहे। सुप्रीम कोर्ट की ओर से शुक्रवार को दिल्ली सरकार को कड़ी फटकार लगी है। कोरोना वायरस के बढ़ते संकट, अस्पतालों की स्थिति और शवों के साथ बर्ताव को लेकर अदालत ने दिल्ली सरकार से जवाब मांगा है। अदालत का कहना है कि दिल्ली में जिस तरह से शवों का रखरखाव हो रहा है वो काफी दुख देने वाला है। दिल्ली के शकूरबस्ती रेलवे स्टेशन पर कोरोना वायरस से लड़ने के लिए आइसोलेशन कोच का इंतजाम रेलवे की तरफ से किया गया है, जिसमें 13 आइसोलेशन कोचेज रखे गए हैं। दिल्ली में बढ़ते कोरोना मरीजों की संख्या को देखते हुए ये आइसोलेशन कोच रखे गए हैं। दिल्ली में कोरोना वायरस के बढ़ते मामलों और लगातार खराब होती स्थिति पर शुक्रवार को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। सर्वोच्च अदालत ने इस दौरान दिल्ली के हालात पर चिंता व्यक्त की है। सुप्रीम कोर्ट ने राज्य सरकार से पूछा है कि दिल्ली में टेस्टिंग कम क्यों हो गई है। इस दौरान सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि दिल्ली में कुछ दिक्कत है क्योंकि टेस्टिंग अब 7,000 से कम होकर सिर्फ 5,000 तक पहुंच गई है। दिल्ली में कोरोना वायरस के मामले बेकाबू होने लगे हैं और अब हर रोज रिकॉर्ड टूट रहा है। ऐसे में एक बार फिर चिंता बढ़ना शुरू हो गया है। इस बीच व्यापारियों के संगठन Confederation of All India Traders यानी कि कैट ने दिल्ली की ट्रेडर्स बॉडी को एक ऑनलाइन सर्वे भेजा है। इसमें सुझाव मांगा गया है कि क्या दिल्ली के बाजारों को एक बार फिर बंद करना चाहिए। दिल्ली सरकार ने सभी कोविड डेडिकेटेड अस्पतालों को ऑक्सीजन बेड बनाने का आदेश दिया है। बीते एक हफ्ते के दौरान संक्रमितों की संख्या में हुई वृद्धि के बाद आईसीयू बेड और ऑक्सीजन बेड की बड़ी मांग को देखते हुए दिल्ली सरकार ने यह आदेश जारी किया है।
दिल्ली ncr की बाकी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए delhi darpan tv.